स्टूटेंट्स आज पढ़ेंगे हम खींग्डम्स, किंग्स ए अन अर्ली रिबब्लिक पार्ट 2 पार्ट 1 में हमने काफी कुछ पढ़ लिया सा जनपाट्स क्या होते हैं? महाजनपाट्स क्या होते हैं? ठीक है तो हम अब पढ़ेंगे टेक्सिज जिसने वीडियो नहीं देखिए है तो वो पार्ट वन देख सकते हैं तो टेक्सिज में As the rulers of Mahajanpats were Building huge forts, maintaining big armies They needed more resources तो जो rulers थे Mahajanpats के तो Mahajanpats के rulers थे वो क्या बना रहे थे? बड़ी-बड़ी forts बना रहे थे किले बना रहे थे, अपनी बड़ी आर्मी बना रहे थे तो they needed more resources तो उसके लिए उन्हें बहुत सारा resources भी चाहिए था चीजे भी चाहिए थी, समान भी चाहिए था and they needed officials to collect these और उनको टेक्स collect करने के लिए officials भी चाहिए थे so instead of depending on occasional gifts brought by people तो मतलब जो जिस पर depend रहते थे, जो लोग उन्हें gift देते थे, चीजे देते थे, समान देते थे, तो उन्हेंने क्या किया उसके वज़ाए, as in the case of the Raja of Mahajan पर, they started collecting regular text, तो उन्हेंने क्या किया, एक तरीका तियार किया, means उन्हेंने case तियार किया, जिसमें उन्हें क्या करना था, tax collect करना था तो राजा ने अब क्या कर दिया था tax collect, tax लगा दिया था लोगों पर taxes on crops were most important this was because most of the people were farmers, ठीके तो taxes on crop ठीके तो फसलो पर उन्हें tax लगा दिया था फसलो पर उन्हें ने tax लगा दिया था, क्योंकि यह बहुत जादे important थी क्योंकि इंडिया में जादतर लोग पहले क्या थे, farmers थे most of the people, जादतर लोग farmer थे, और जो tax collect होता था, वो 1-6th collect होता था, जो भी produce होता था, agriculture से, means अगर 100% है, तो 100% का 1-6th percent निकालेंगे तो 1-6th part कितना आएगा, आपका 6-6 and 6-6, लगबख 16%, 16% tax किससे collect किया जाता था, आपका agriculture से, this was known as, भाग of the share, ठीक है, तो इससे क्या बोलते थे वो, भाग या फिर share, जो tax से, tax collect होता था होने, agriculture से, ठीक है तो भाग बोलते थे, भाग means, हिस्सा है ना, there were tax on craft person as well, ठीक है, जो craft person थे, जो लोग काम करते थे, मटका वगएरा बनाते थे, these could have been in the form of labor, तो इन्हें labor की तरह use करते थे हो, ठीक है, तो इनसे tax के वज़ाए क्या collect करते थे हो, means किसी ना किसी तरीके से वो काम करा लिए करते थे, जैसे कि, जो craft person थे है, ना, craft person फे भी tax लगता था, जो भी अलग अलग चीज़े बनाते हैं, utensils बनाते हैं, for example, a viewer और smith में have to work for a day, every month for the king, और उन्हें king के लिए महीने में एक बार free में काम भी करना पड़ता था, ठीक हैं, तो उन्हें भी, क्या, उनके उपर भी tax लगता था, ठीक है, किसकी form में, या तो उनसे जानवर लेते थे, या फिर जो भी उनसे घी, butter, milk, है ना, दूद वगएरा, जो उनके products होते थे, उनसे tax लिया करते थे, वो, ठीक हैं, अब next, there were also taxes on goods that were brought and sold through trade, और जो वैपार के थुरू, जो समान आता था, लाया जाता था, बेचा जाता था, उस पर भी tax लगाया जाता था, and hunters and gatherers also had to provide forest produce to the raja, और जो hunter gatherers थे, hunter gatherers means, जो अपने समान इकटा करके, अपना रोज मर्रा के चलाते थे, पल वगायरा इकटा करके, उन्हें भी जो forest से समान मिलता था, ना, तो tax की form में देना पड़ता था, hunter gatherers को भी, ठीक है, अब देखिए, change in agriculture, agriculture में क्या बदलाव आया, there were two major change in the agriculture, तो दो major change आये था agriculture में उस time पर, एक क्या था आपका, one was the growing use of the iron plug share, ठीक है, जैसे आपके हल, हल हो गए, पहले लकड़ी के हल थे, तो लकड़ी के हल की जग़ा क्या आगया था, अब iron plug share, ठीक है, तो अब iron के वो plug share, iron के हल का इस्तमाल करना शुरू कर दिया था, उस वक्त, this means that heavy clay soil should be turned over better than with the wooden plug share, तो इससे क्या होता था, मिट्टी जो है, ज़्याद अच्छा से निगल पाती थी अंदर से, ठीक है, वज़ाए, जो लकड़ी का होता था, उससे ज़्याद अच्छा तरीके से, जो iron का हल होता था, उससे ज़्याद अच्छा तरीके से, तो जो लोग थे उन्होंने क्या करना शुरू किया, ट्रांस्प्लांटिंग करना शुरू किया, पैडी का, ट्रांस्प्लांटिंग means, this means that instead of scattering seed on the ground from which plant would sprout, sapling were grown and then planted in the field, तो वजाए जो उनकी seeds होती थी, पीच को पहले भी खेर दिया जाता था जमीन पर और फिर वो उगा करते थे, तो अब क्या हुआ, पहले से ही उन्होंने क्या किया, छोटे छोटे पौदे उगा लिए, छोटे छोटे पौदे उगा के उन्होंने जब जो है planting शुरू की, तो इससे क्या हुआ, increase in production as many more plants survive, ठीक However, it was back-breaking work, एक ऐसा काम था, बहुत back-breaking, means कमर दर्द कर देना वाला काम था, generally slave man and woman, das and dasis and landless agricultural laborers, द्वियर्स कामकाराज has to do this work, ठीक है, तो जो slave man होते थे, slave means गुलाम होते थे, दास होते थे, दासी और कामकाराज, यह important आपका कामकाराज means landless agriculture, means जिनके पास अपनी land नहीं होती थी, और जो खेती करते थे, ठीक है, जो खेती करते थे, उनके पास land नहीं होती थी, तो उन प्लांट को पहले उगाया जाता था उगा के लगाया जाता था तो इससे प्रोडक्शन में इंक्रीज हुआ अब क्लोजर लुक मगदा अब यह पढ़े हैं क्लोजर लुक मगदा आइद मगदा ओन मगदा तो मगदा में क्या था मगदा विकें अब कि इंपॉर्टेंट महा जनपद तो मगदा बने चुका था एक बहुत ही important महा जनपत बन चुका था in about 200 years means शुरू के 200 साल में ही वो बहुत बड़ा एक जनपत बहुत बड़ी राज्य बन चुका था many rivers such as the ganga and sun flowed through the magda क्योंकि जो हुआ पर बहुत सारी river हुआ से गुजरती थी जैसे कि ganga और sun ये magda से होके गुजरती थी नदिया this was important for transport water supplies making the land fertile ठीक है तो ये किसके लिए बहुत important थी जो और ये नदिया थी rivers थी इसके लिए important थी transport ठीक है ships के थूआ से समानी दरूदर लाए जा सकता था water supply वहां से पानी की supply पानी भी ले सकते थे जो भी आसपास के इलाकर में चाहिए होता था और इससे क्या होता था जो नदि में पानी होता था उसके आसपास के इलाकर कैसा होता था उपजाओ होता था मिटी बहुत अच्छी रहती थी part of मगदा वर forested और अगर मिट्टी अच्छे होगी तो forest भी होगा मापने न तो महाँ पर बहुत अच्छे बड़े-बड़े forest थे elephants which lived in the forest could be captured and trained for the army और जो जंगल में elephants मिलते थे ठीक है तो उनको पकड़ लिया जाता था और उन्हें आर्मी में भरती कर दिया जाता था उन्हें train किया जाता था forest olive also provide wood for building house जंगल से क्या मिलती थी उन्हें लकडी मिलती थी जिससे की घर बनाए जाते थे karts, bell guardi, chariots, जो उसके पईयें होते हैं रत के पईयें होते हैं न besides there were iron ore mines in the region that could be that could be tapped to make strong tools and weapons तो देखें और वहाँ पर क्या था iron ore vitamins, लोहे की ख़दान भी थी तो वहाँ से क्या होता था लोहे से तो लोहे का यूज करके बड़े बड़े weapons बनाए जा सकते थे tools और जार बनाए जा सकते थे ठीक है तो वहाँ पर कित्ती सारी चीज़े थी है न reverse थी वहाँ पर, ठीक है forest थे forest से elephants भी ले उने और elephants का आर्मी में यूज करते थे हो और जो आपका iron ore भी थे होँआ पे लोहे की ख़दान जिससे क्यों weapons बनाए करते थे मगदा है two very powerful rulers मगदा में क्या थे दो बहुत powerful rulers थे कौन-कौन बिम्बी सरा और अजाता सत्तु ठीक है बिम्बी सरा और अजाता सत्तु जो थे बहुत powerful rulers थे who used all possible means to conquer other jenpats ठीक है तो उन्होंने काफी हद तक जो दूसरे jenpats थे उन पे control कर लिया था ठीक है तो यह पूरा अपना जवान लगा देते थे control करने में दूसरे राज्य को महा पदमानन्दा was another important ruler जो महा पदमानन्दा थे वो भी एक बहुत important ruler थे he extended his control up to the northwest part of the such continents जो तो इन्होंने क्या किया अपना northwest part में अपना control बढ़ा दिया means जो यह राजिस्थान और पंजाब वाला रीजन है ठीक है तो यहाँ पर देखे means इन्होंने बिहार थे और जो यह राजिस्थान पंजाब वाला रीजन है इस पर कबज़ा कर लिया था राजिगिरहा राजा गिरहा जो की present day में कहाँ पर है बिहार में तो किसकी capital था हो मगधा की capital था कुछ सालों के लिए लेटर दे capital हो शिफ्टेट टू पार्टली पुत्र पर बाद में क्या हुआ इसकी capital कहाँ पर शिफ्ट हो गई पार्टली पुत्र पटना में ठीक है तो इसकी बिहार की capital कहाँ पर शिफ्ट हो गई पार्टली पुत्र जी से पटना भी बोलते हैं आज के दिन में more than 2300 years ago a ruler named Alexander who lived in Macedonia in Europe wanted to become the world conqueror ठीक है तो आज से 2300 साथ पहले एक ruler थे जिनका नाम क्या था Alexander ठीक है तो वो Macedonia में रहते थे यूरोप में तो वो पूरे वर्ल्ड पे राज करना चाहते थे विश्व विजेता बनना चाहते थे of course he didn't conquer the world but did conquer parts of Egypt and West Asia हालाकि वो पूरे वर्ल्ड पे अपना कब्जा नहीं कर पा है पर उन्होंने बहुत से पार्ट Egypt और West Asia के parts थे उन पे कब्जा कर लिया था and came to know India subcontinent और अब वो कहाँ पर आ गए थे इंडिया इंडिया में आ चुके थे subcontinent में reaching up to the banks of beams ठीक है अब वो इंडिया में आए तो वो कहाँ पर रुख गई आकर जो banks means किनारे पर जो आपकी beams बीज नदी है उसके किनारे पर आकर रुख गई है वेन ही मॉन्टे टू मार्ज फर्दर इस्टवर इस सॉल्जर डिफ्यूस ठीक है जो वो आगे बनने लगे लडाई के लिए तो उनके जो सॉल्जर्स थे उन्होंने मना कर दिया लडाई के लिए क्योंकि वो डर गए थे as they had heard that the rulers of India had vast armies of foot soldiers, chariots and elephants ठीक है क्योंकि उनके जो soldiers है उन्होंने बहुत सुना था कि जो इंडिया की जो आर्मी है उनके पास क्या है बहुत सारे foot soldiers है means sanic है, chariots है means जो रद पे जो soldiers होते है ठीक है और elephants और elephant को भी छोड़ा जाता है elephant भी लड़ाई लड़ते हैं तो इसलिए वो डर गए थे और वापस चली गए students बाकी पढ़े हैं हम आपका part 3 में thank you